Hello and welcome to Jwalpa Coaching Classes. तो बच्चों इस वीडियो में हम कुछ और MCQs करेंगे acids and bases and salt के। ये चौथा वीडियो है, इससे पहले भी कुछ वीडियोस हैं, ठीक है। तो जिन बच्चों ने वो नहीं देखे तो पहले बेटे वो वाले वीडियोस देख लो, ठीक है, तो फिर आगे कंटिन्यू करना आप। तो चलो पहला क्वेश्चन करते हैं। What is the primary component of Venus atmosphere? ठीक है, देखो वीनस के एटमॉस्फेयर का जो प्राइमरी कंपोनेंट होता है वो होता है बेटे सल्फ्यूरिक Acid. वीनस प्लैनेट, उसके आसपास जो, जो भी गैसेस होती हैं उसमें एक प्राइमरी कंपोनेंट सल्फ्यूरिक Acid होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which system in the human body produces hydrochloric for digestion? आपको पता है कि डाइजेशन के लिए ह्यूमन बॉडी क्या, आ, कौन क्या प्रोड्यूस करती है? HCl। क्या प्रोड्यूस करती है? HCl produce करती है। और डाइजेशन होता कहाँ है बेटे? डाइजेशन होता है डाइजेस्टिव सिस्टम में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which substances commonly used as an antacid? देखो एंटासिड की जैसे कुछ इनमें से कौन से सब्सटेंस को एज अ एंटासिड मतलब Acid को न्यूट्रलाइज करने के लिए यूज किया जाता है। अगर कहीं पे किसी को एसिडिटी हो रही होगी तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं? एंटासिड यूज करते हैं। और एंटासिड होता है क्या है बेटे? एंटासिड होता है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड या फिर मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं इसको। क्या कहते हैं इसे? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी बोलते हैं बेटा इसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, tooth decay starts when the pH of the mouth falls below which value? देखो टूथ डिके मतलब क्या होता है, देखा होगा आपने कि जो टूथ होते हैं वो खराब होने लग जाते हैं जब मुंह का जो पीएच होता है जब वो 5.5 से नीचे हो जाता है। क्या होता है, आपने सुना होगा कि भैया दांत खराब हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं खराब? जब मुंह में आ, खाना जम जाता है, खाना फंस जाता है, तो जो मुंह में रखे हुए बैक्टीरियाज होते हैं, मुंह में जो बैक्टीरियाज होते हैं वो उस खाने को डिकम्पोज कर देते हैं और जो मुंह का जो पीएच होता है वो 5.5 से नीचे चला जाता है, जिसकी वजह से टूथ डिके होने लग जाता है, टूथ खराब होने लग जाता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following substance is primarily responsible for the tooth decay when the pH of the mouth is low? ठीक है, तो इनमें से क्या रहा है कि आ, कौन कौन रिस्पॉन्सिबल है टूथ डिके के लिए, ठीक है। तो अभी जस्ट इससे पहले वाले पार्ट में भी बताया मैंने, टूथ डिके के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? Acid produce by the bacteria. मतलब बैक्टीरियाज जो Acid प्रोड्यूस करते हैं उनकी वजह से क्या होता है, उनकी वजह से टूथ डिके होता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, which uh, what is the main substance uh, substance that composes uh, composes tooth enamel? देखो इनमें से क्या कह रहा है कि कौन टूथ एनामल को बनाता है, मतलब जो उसका मेन कंपोनेंट होता है उसे क्या कहते हैं। तो मेन कंपोनेंट होता है बेटा ध्यान रखना, मेन कंपोनेंट होता है कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट। क्या होता है? कैल्शियम हाइड्रोक्सी एपेटाइट, ये टूथ एनामल का मेन कंपोनेंट होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, What can neutralize the acid in the mouth to prevent tooth decay? ठीक है, इनमें से कौन आ, Acid को प्रिवेंट कर सकता है, जो कि माउथ में जो टूथ डिके होता है उसको प्रिवेंट करे, ठीक है। तो Acid को न्यूट्रलाइज करने के लिए तो देखो भैया डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं और हमें पता भी है कि हमें एटलीस्ट टू टाइम्स क्या करना चाहिए, ब्रश करना चाहिए। तो यूजिंग टूथब्रश, टूथब्रश से क्या होगा, टूथब्रश से हम जब अपने माउथ की क्लीनिंग करेंगे तो Acid को जो टूथपेस्ट होगा वो क्या होगा, वो Acid को न्यूट्रलाइज कर देगा, जिसकी वजह से टूथ डिके प्रिवेंट किया जा सकता है। अगला है what type of acid is injected by the sting hairs of nettle plants. जो नेटल प्लांट्स होते हैं वो कौन सा Acid इंजेक्ट करते हैं, तो ध्यान रखना वो कौन सा, ऐसा देखा होगा कि जो इंसेक्ट्स होते हैं वो अपने प्रोटेक्शन के लिए एक Acid को इंजेक्ट करते हैं, वो Acid होता है बेटा फॉर्मिक Acid. क्या होता है बेटा, फॉर्मिक Acid होता है। और फॉर्मिक Acid तो कॉमन नेम है, इसका केमिकल नेम होता है क्या, मिथेनोइक Acid. तो मिथेनोइक Acid को यूज किया जाता है किस चीज के लिए, आ, मतलब कौन यूज करता है, जो इंसेक्ट होते हैं उसे प्रोटेक्शन के लिए यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what traditional remedy is suggested to neutralize the sting of nettle plants. ठीक है, अगर नेटल प्लांट्स को न्यूट्रलाइज करना है, क्या करना है, नेटल प्लांट्स को न्यूट्रलाइज करना है तो उसके लिए क्या ट्रेडिशनल रेमेडी लेना चाहिए, तो ये है इसका rub with the leaf of dock plants. Dock plants के लीफ को क्या करना चाहिए, रब करना चाहिए, तो जिससे क्या होगा, जो नेटल प्लांट्स होता है उसका जो भी इफेक्ट होगा उसको न्यूट्रलाइज किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which, which acid is naturally present in vinegar. इनमें से कौन सा Acid विनेगर में प्रेजेंट होता है, इनमें से कौन सा Acid विनेगर में प्रेजेंट होता है, तो भैया इन Acid देखा होगा आपने, सिरका जिसे कहते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें होता है एसिटिक Acid. और एसिटिक Acid क्या होता है, C H three C O O H, ये होता है एसिटिक Acid, ठीक है। तो एसिटिक Acid मतलब विनेगर में क्या प्रेजेंट होता है, एसिटिक Acid, और उसका फॉर्मूला ये मैंने बता भी दिया आपको, फॉर्मूला ये होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what acid is found in sour milk. मतलब जो कर्ड होता है, सार मिल्क होता है, उसमें कौन सा Acid पाया जाता है, उसमें पाया जाता है बेटे लैक्टिक Acid पाया जाता है। मिल्क में कौन सा Acid पाया जाता है, लैक्टिक Acid. आपने देखा होगा कि अगर आपने दूध को कुछ टाइम के लिए छोड़ दिया तो वो फट जाता है, और फटता क्यों है, क्योंकि उसमें लैक्टिक Acid होता है और लैक्टिक Acid ही उसको सार बना देता है, खट्टा बना देता है, ठीक है। अगला है, which naturally occurring acid is found in tamarind. Tamarind समझते हैं आप, टमरिंड क्या होता है, इमली जिसे कहते हैं, जिसको चटनी में भी यूज किया जाता है, ठीक है, उसे टमरिंड कहते हैं, ठीक है, इमली को कहते हैं। तो टम, टमरिंड में कौन सा Acid प्रेजेंट होता है, टमरिंड में प्रेजेंट होता है टार्टेरिक Acid. क्या होता है बेटे, टमरिंड में टार्टेरिक Acid प्रेजेंट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which acid is found in tomato according to the table. अच्छा, टेबल था इसका साथ, लेकिन यहाँ पर डायरेक्टली हमें बता दिया गया कि टमाटो में कौन सा Acid पाया जाता है। टेबल में भी यही गिवन होगा, नाम दिया होगा डायरेक्टली, ठीक है। तो टमाटो में क्या पाया जाता है, टमाटो में पाया जाता है बेटे ऑक्सैलिक Acid.
ठीक है, ऑक्सैलिक Acid पाया जाता है टमाटो में। अगला, what natural substance contains methanoic acid, इनमें से कौन सा सब्सटेंस मेथनोइक, मतलब इसमें से किस सब्सटेंस में मेथनोइक Acid होता है? नेटल स्टिंग, ठीक है, बिच्छू घास भी कहते हैं इसे, ठीक है, नेटल स्टिंग में मेथनोइक Acid पाया जाता है। मेथनोइक Acid का अभी आपको कॉमन नेम बताया था, क्या होता है? फॉर्मिक Acid. क्या नाम था इसका? फॉर्मिक Acid, ठीक है। चलो नेक्स्ट है। अच्छा, इसमें इतना ही है इस वीडियो में, और बच्चों इस वीडियो में इतना ही क्वेश्चन करेंगे, नए वीडियो में मिलेंगे कुछ और क्वेश्चंस के साथ। तब तक बने रहिए Jwalpa Coaching Classes के साथ। Okay students, bye bye.